नमस्कार दोस्तों, 24 अप्रैल और 24 अप्रैल को एक बार फिर से चैनल के माध्यम से आप सभी का स्वागत करते हुए एक अट्ठाईस रुपये का बहुत बेहतरीन स्टॉक मैं आपके सामने ला रहा हूँ। इस स्टॉक की सारी डिटेल्स आपको प्रोवाइड करवाऊँगा। स्टॉक अट्ठाईस रुपये पे मिल रहा है और इसकी पोटेंशियल बहुत अच्छी नज़र आ रही है। फंडामेंटली काफ़ी अच्छी रिजल्ट्स इन्होंने कुछ क्वार्टर्स पे पेश की है और इन्होंने अपने डेट को लगभग ज़ीरो कर दिया है। ठीक है, ये डेट बहुत ज़्यादा था बट धीरे धीरे करके इन्होंने अपने डेट को कम किया है और कहीं ना कहीं इनके बिजनेस मॉडल में इतनी अच्छी ग्रोथ नज़र आएगी जब आप इसके बारे में जानेंगे तब। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं स्टॉक में कितना है दम और आगे क्या हो सकता है इस स्टॉक पे। आ, अभी देखिए मैं स्टॉक का मार्केट कैप दिखा रहा हूँ तो एक माइक्रो कैप कंपनी है और माइक्रो कैप कंपनी होने के बावजूद भी इन्होंने एक अच्छा पैरामीटर सेट किया लॉन्ग टर्म के लिए, जो रिटर्न ऑन इक्विटी आपको 97 परसेंट नज़र आ रहा। स्टॉक ने इक्यावन रुपये का हाई बनाया था और अभी चौबीस रुपये अट्ठाईस रुपये पे स्टॉक करंट मार्केट प्राइस पे अवेलेबल है। मतलब चौबीस रुपये का लो बनाया था, अट्ठाईस रुपये पे माल अवेलेबल है और कल इसमें दस परसेंट की तेज़ी आपको देखने को मिली होगी। आप स्टॉक का चार्ट लगा के देख लीजिएगा या फिर मैं भी आपको दिखा दूंगा। और कंपनी का जो डेट है वो डेट ज़ीरो हो गया है। ठीक है, ज़ीरो के बराबर है, थोड़ी सी डेट है वो इस क्वार्टर में, मार्च क्वार्टर में हो सकता है कम हो जाए। प्रमोटर्स की होल्डिंग आपको ज़ीरो दिख रही है तो इससे आपको चिंता करने की कोई बात नहीं है, क्योंकि प्रमोटर्स की होल्डिंग ज़ीरो होने से कंपनी बुरी नहीं होती है। ऐसा एग्जाम्पल मेरे पास है, मैं आपको लिए चलता हूँ, उस स्टॉक का भी नाम दिखा देता हूँ। तो अपने आईटीसी, सॉरी, अपने आईटीसी का नाम सुना होगा, स्टॉक मार्केट का दिग्गज स्टॉक निफ्टी फिफ्टी का। और इसमें भी अगर आप देखिएगा तो प्रमोटर्स की होल्डिंग ज़ीरो है, तो क्या ये कंपनी अच्छी नहीं है? कंपनी बिल्कुल अच्छी है। इसमें एक और टेंशन की बात नहीं है कि इन साइड में प्रमोटर्स क्या गुल खिला रहे हैं, इसके बारे में आपको पता नहीं चलेगा और कंपनी धीरे धीरे करके कर्ज में ख़त्म हो जाएगी। देखिए, बिना प्रमोटर्स होल्डिंग वाली कंपनी और डेट फ्री कंपनी, आपने अगर आईटीसी पे भी अपना पोजीशन नहीं बनाया है तो आईटीसी को भी देख सकते हैं। मैं इस वीडियो पे इतना ही कहूँगा, इसकी डिटेल्स वीडियो अगर चाहिए तो हमें ज़रूर कमेंट कीजिएगा। तो चलिए हम लोग चलते हैं फिर अपने स्टॉक पे। मैं स्टॉक का नाम दिखाता हूँ आपको। जी हाँ, स्टॉक का नाम है Prime Securities Limited. Prime Securities is a leading provider of diversified investment banking and corporate advisory services, licensed and regulated by the Security and Board Exchange Board of India SEBI, authorized to advise and arrange financial services under the category 1 merchant banking license and is headed uh, headquartered in Mumbai. तो ये बेसिकली आपको पता है कि इनकी प्राइम सिक्योरिटीज़ मुंबई में है और ये कहीं ना कहीं इंडियन स्टॉक मार्केट के एक्सचेंजेस पे ट्रेडिंग कराना, फाइनेंशियल एडवाइजरी करना, बैंकिंग इन्वेस्टमेंट और कारपोरेट एडवाइजरी, ये सारी चीज़ें करती हैं। तो बिज़नेस काफ़ी अच्छा है आने वाले टाइम में। आपको पता है इंडिया में आ, सिर्फ और सिर्फ चार या पाँच परसेंट लोग ये स्टॉक मार्केट पे इन्वॉल्व हैं और आने वाले टाइम में ये पंद्रह से बीस परसेंट तक होने का चांसेस है। ऐसा बड़े-बड़े इकोनॉमिस्ट का मानना, बड़े-बड़े जो मार्केट के दिग्गज हैं उनका मानना है आने वाले टाइम में। तो कहीं ना कहीं इनका बिजनेस भी बढ़ेगा, इससे पूरी आ, आपको पता चलती है। देखिए सेल्स ग्रोथ की अगर बात करें तो सेल्स ग्रोथ अंठावन परसेंट के हिसाब से तीन सालों में इन्होंने ग्रो किया है और डेट को कम किया है। देखिए ऐसे स्टॉक्स पे थोड़ा सा रिस्क रहता है बट रिवॉर्ड काफ़ी ज़्यादा रहता है, क्योंकि देखिए इस स्टॉक पे एक अच्छा रन आया था। तीन सालों का मैं आपको चार्ट दिखाऊंगा, फिर पाँच सालों का, और पाँच सालों में देखिए ये स्टॉक लगभग चार पाँच रुपये पे ट्रेड करता था 2015 पे, और स्टॉक पे एक रैली आई और इस रैली पे इस स्टॉक ने लगभग लगभग पचास रुपये का हाई बनाया। तो चार रुपये का स्टॉक दो सालों में पचास तक पहुंच जाता, आपका पैसा कहाँ पहुंचा देता। इसी तरह मैं आपका, मैं आपको इसका लॉन्ग टर्म चार्ट दिखाता हूँ। ये तीन सौ रुपये पे ट्रेड करता था ये स्टॉक, और अभी ये स्टॉक देखिए करेंटली तीन चार रुपये पे था और एक मोमेंटम पकड़ी थी, और मोमेंटम पकड़ने के बाद फिर इस स्टॉक में थोड़ी सी करेक्शन आई है। मुझे ऐसा लगता है कि इस स्टॉक में आने वाले टाइम में फिर से एक बार आपको रैली देखने को मिलेगी, क्योंकि इसी तरह के कंसोलिडेटेड स्टॉक कभी-कभी इतना ऊपर चला जाता है कि बाद में हमें पता चलता है कि ये स्टॉक मल्टी बैगर बन गया। तो इस स्टॉक को देखिए, मैं इसका रिजल्ट आपके सामने रखता हूँ। देखिए कंपनी का क्वार्टर ऑन क्वार्टर अगर सेल्स मार्च का देखिए तो तेरह करोड़, जून का दस करोड़ और दो सितंबर में ये देखिए बढ़ चुका है। इनकी बिजनेस ऐसी है कि ये आपको सेल्स कभी कम कभी ज़्यादा दिखेगी, डेफिनेटली दिखेगी। तेरह पॉइंट और दिसंबर क्वार्टर में तेरह करोड़ के आसपास में सेल्स हुई। कंपनी की प्रॉफिट की बात की जाए तो कंपनी प्रॉफिट पे है, आप देख पा रहे हैं 2019 के दो क्वार्टर का यहाँ पे कंपेयर कीजिए, ये लास्ट क्वार्टर में इनको थोड़ा सा लॉस हुआ था। और अभी अगर बात किया जाए ईयर ऑन ईयर बेसिस पे तो आप देखिए इनका सेल्स काफ़ी ज़्यादा दो हज़ार अट्ठारह उन्नीस पे बढ़ता ही जा रहा है। ईयर ऑन ईयर बेसिस पे 2018 में ये 23 करोड़ की सेल्स 46 करोड़ में बदल गई, लगभग डबल हो चुकी है। तो ये एक ग्रोथ मुझे नज़र आ रहा है इस स्टॉक पे। और स्टॉक का सबसे अच्छा जो बात ये लगा मुझे कि इस स्टॉक में इतना ज़्यादा डेड हो गया था इस कंपनी में 2015 में कि 109 करोड़ का, ये इन्होंने धीरे-धीरे कम करते हुए देखिए सितंबर 2019 के क्वार्टर में सिर्फ 40 लाख पे ले आई है और ऐसा अनुमान मुझे लग रहा है कि ये स्टॉक आने वाले टाइम में डेट फ्री होगा, डेफिनेटली होगा। जब इन्होंने 100 करोड़ का कर्ज इन कुछ सालों में कम कर दिया और इसके इनके कम करने की कंसिस्टेंसी पता चल रही है कि इन्होंने डेट को बढ़ाया नहीं है, कम करते जा रहे हैं, तो डेट फ्री हो जाएगी तो कंपनी की प्रॉफिट और बढ़ेगी। और अगर कंपनी की एसेट्स की बात की जाए तो 50 करोड़ की एसेट है, तो इस हिसाब से अगर देखा जाए तो कंपनी बिल्कुल भी आ, कंपनी के पास डेट नहीं है। अगर कुछ प्रॉब्लम होती है तो ये डेट ये तुरंत ही कम कर देंगे। तो एक पोटेंशियल दिखता है इस स्टॉक पे, ज़्यादा इसके बारे में मैं नहीं कहूँगा। ये ये सभी स्टॉक्स थोड़ा सा रिस्की होता है, बट इस स्टॉक पे फंडामेंटली बहुत अच्छे पैरामीटर्स नज़र आ रहे हैं, तो इस स्टॉक को देख सकते हैं। Almost debt free company, promoters की होल्डिंग नहीं है, तो आपको ये टेंशन नहीं होगी कंपनी कल दिन डिलिस्ट करेगी या फिर और भी कुछ करेगी, ये टेंशन नहीं रहेगा इस स्टॉक पे। तो इस स्टॉक को देख सकते हैं, बिजनेस भी काफ़ी डाइवर्सिफाइड है, आने वाले टाइम में इनके बिजनेस पे और बढ़ोतरी हो सकती है, प्रॉफिट और बढ़ सकता है, तो स्टॉक का प्राइस भी आपको बढ़ता दिखेगा। इंडस्ट्री पी और स्टॉक पी दोनों अगर देखिएगा तो 50% के आसपास में इंडस्ट्री से 50% डिस्काउंट पे स्टॉक अवेलेबल है। थोड़ा सा रिस्की है बट रिवार्ड काफ़ी ज़्यादा है। यहाँ से ये स्टॉक काफ़ी तेज़ हो सकता है, जो कि तेज़ी आपको मैं अभी दिखा देता हूँ कि कल इस स्टॉक पे क्या हुआ था। तो कल इस स्टॉक पे लगभग 10% की तेज़ी थी, आप देख पा रहे हैं लगभग साढ़े आठ परसेंट से थोड़ी सी ज़्यादा आपको यहाँ पे तेज़ी दिखी थी। तो ये तेज़ी इसीलिए है, देखिए 43% का फॉल है 52 वीक हाई से। स्टॉक को देखिए, प्राइम सिक्योरिटीज़ काफ़ी बेहतरीन फंडामेंटल्स के साथ मुझे लगी, मैंने प्रेजेंट किया। आ, स्टॉक को ज़रूर एक बार देख सकते हैं। चलिए इस वीडियो पे इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, और तब तक के लिए हमारे चैनल पे विजिट करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और भी किसी स्टॉक के रिगार्डिंग आपको डिटेल्स चाहिए तो हमें कमेंट कीजिए, मैं आपको वीडियो के माध्यम से अपडेट कर दूंगा। Thank you.